सो हेलो बच्चों एंड पेरेंट्स, इस वीडियो में मैं second round all India counselling का डिटेल एनालिसिस करने वाला हूं और आपको पिछले डेटा के साथ कंपेयर कराने वाला हूं। इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि सेकेंड राउंड में क्या चांस बन सकता है आपका। मैंने हालांकि फर्स्ट राउंड में दो वीडियो बनाए थे, दोनों क्वालिटी वीडियो थे मेरे हिसाब से। अगर कोई गलती हो तो आपको पता लगेगा, बट मेरे हिसाब से they were all good. And इस वीडियो में भी मेरी कोशिश होगी कि मैं बेस्ट आपको डेटा एनालिसिस करके दूं और बताऊं कि क्या expected cut off all India में जाएगा और ऑल इंडिया का सीट मैट्रिक्स जो खाली है वो आने वाला है। हो सकता है वीडियो जब तक जाए तब तक आ भी जाए, और नहीं जाएगा आएगा तो आने ही वाला है। और सेकेंड राउंड का प्रोसीजर स्टार्ट होने वाला है। अभी भी मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं जिसमें बच्चे मुझसे इंक्वायर कर रहे हैं कि सर सेकेंड राउंड में मिलेगा कि नहीं मिलेगा। मुझे एक आध दो मेल आए हैं, हालांकि मैं रिप्लाई नहीं कर पाया हूं, जिसमें ये बोला गया है कि आ, किसी ने mcc को कॉल किया कि अगर सेकेंड राउंड में अपग्रेड नहीं होता है, वही का वही कॉलेज मिलता है, तो क्या थर्ड राउंड में अपग्रेड होगा, तो उन्होंने शायद डिनाई किया ऐसा कुछ, बट इसका फाइनल कंक्लूजन मैं नहीं ले पा रहा हूं। तो ये सारे कुछ चीजें हैं, आप लोग बहुत अच्छे से इंक्वायर करके कभी भी किसी यूट्यूबर, कभी भी किसी और के कहने पे बिल्कुल नहीं जाना है। इंफॉर्मेशन ब्रोशर में काफ़ी चीज़ें क्लियर होती हैं, टाइम टू टाइम इंफॉर्मेशन भी दिया जाता है, बड़े सारे मेल और फ़ोन नंबर भी दिए हैं, वहाँ से भी अपनी क्वेरी अगर जेन्युइन है तो रेज करिए और उसके बाद वो क्वेरी वहीं से एड्रेस कराइए, वो बेस्ट तरीका होता है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये वीडियो पूरे आखिरी तक देखिएगा। अगर इस वीडियो को पसंद, आपको पसंद आता है ये वीडियो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ये आपसे मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है। और अगर अच्छा लगे तो लाइक भी करिएगा और अपने जानने वाले सोशल मीडिया पे भी शेयर करिएगा, जिससे कि थोड़ा मेरा वीडियो प्रचार हो। Thank you. चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, पिछले आ, इस पिछले डेटा को मैं देखता हूं और कंप्लीट डेटा मैंने 2022-23 का बना रखा है, कंप्लीट बना रखा है, तो वो सारा मैं शेयर कर रहा हूं। लास्ट ईयर जनरल गया था, इसमें थोड़ा बहुत डेटा में कभी कुछ गलती हो जाता है तो मुझे माफ करिएगा, क्योंकि एक बार गलती कर देने पे जब तक करेक्ट नहीं कर पाते जब तक कोई बताया ना, क्योंकि हमने बनाया हमें लगा सब सही है, तो हो सकता है थोड़ा बहुत वेरिएशन हो, बट ज्यादा गलत नहीं होगा, don't worry. Last year 22 में जनरल कैटेगरी 17,401 गया था, इस साल 19,396 गया है। लास्ट ईयर सीरियल नंबर अगर आप देखें तो जो स्प्रेड सीट आती है ना, जो पूरी सीट डिस्ट्रीब्यूट देती है mcc, हर बच्चे का हर कैटेगरी का एक साथ, उसमें सीरियल नंबर 7,993 गया था, इस साल गया है और सीरियल नंबर 8,570। तो सीरियल नंबर में 577 का डिफरेंस है जनरल के कट ऑफ में। आगे नीचे भी देखिएगा, वहां भी डिफरेंस है, यानी कट ऑफ नीचे गया है। जनरल का कट ऑफ करीब करीब 2000 नीचे गया लास्ट ईयर से, फर्स्ट राउंड में ही उन्नीस ओबीसी में देख सकते हो 8090 सीरियल नंबर 18034 लास्ट ईयर गया था, इस साल गया 19977 और सीरियल नंबर 8669। तो सीरियल नंबर में भी डिफरेंस 579 का और रैंकिंग में डिफरेंस 1943, लगभग 2000 यहां भी। ईडब्ल्यूएस में 8174 सीरियल नंबर पे अलॉट हुआ था आखिरी अठारह हजार नौ सौ नवासी, eighteen thousand nine hundred eighty nine, और इस साल 880421591 पे अलॉट हुआ है और डिफरेंस सीरियल नंबर का 630 है और रैंकिंग का 2602। तो ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे थोड़े फायदे में ज़्यादा दिख रहे हैं मुझे। एससी कैटेगरी भी काफ़ी फायदे में दिख रहा है और एसटी भी दिख रहा है। सीरियल नंबर में डिफरेंस 270 का है एससी में और एसटी में 210 का, लेकिन रैंकिंग का डिफरेंस बहुत है, 10,000 नीचे गया है कट ऑफ इस साल लास्ट ईयर के कंपेयर में फर्स्ट राउंड में, और उसके बाद 18,000 नीचे गया है एसटी कैटेगरी में। बाकी भी मैंने इस पूरे, अ, वीडियो में मैंने आप स्क्रीन पे देख सकते हो, बाकी कट ऑफ भी मैंने दे रखा है, यहां से भी आप आइडिया ले सकते हो। अच्छा, सीटों का देख लेते हैं क्योंकि बिना सब कुछ जाने आपको मजा नहीं आएगा। लास्ट ईयर सभी में ऑल इंडिया कोटा से सकते हैं, ऑल इंडिया कैटेगरी में लास्ट ईयर 5616 सीटें अलॉट हुई थी फर्स्ट राउंड में और इस साल 7559 सीट्स अलॉट हो रही हैं फर्स्ट राउंड में, यानी 1943 सीट्स ज्यादा। ओपन कैटेगरी में भी 6 सीट्स ज्यादा हैं, ईएसआईसी में 32 सीट्स ज्यादा हैं, आई, आईपी और डीयू तो चलो ये Delhi का हो गया। ये सब मैंने दिखाया था, ये मैंने ग्राफ भी बनाया था, ये ग्राफ भी आप लोगों को दिखाया था। तो ये सारी चीजें मैं आपको दिखा चुका हूं लास्ट ईयर का। अब आ जाते हैं, बात करते हैं इस साल, ये लास्ट ईयर के साथ इस साल फर्स्ट राउंड का। अब बात करते हैं सेकेंड राउंड का क्या जाने वाला है। मैं आपको बहुत क्लियरली और कई बार जब अपने वीडियोस, नॉलेज सीरीज, बहुत सारी काउंसलिंग सीरीज, इन सब में आपको बताता था, तो आप लोग में से कई लोग कहते थे सर सबको तो आप नॉलेज दे दे रहे हो, तो हर कोई सेकेंड राउंड थर्ड राउंड में जाएगा। मैंने कई बार वीडियो बनाया है और जिस वीडियो मैंने क्लियरली बोला है कि अपनी 4000 रैंक अगर आप नहीं ला पाए हो, मिस कर गए हो और 12000 रैंक आ गई है, 4000 रैंक ऑल इंडिया नहीं आई, 12 आ गई है, 8000 नहीं आई है, 16 आ गई है, कुछ क्वेश्चन गलत कर दिए या लास्ट में मिस्टेक्स ज़्यादा हो गई या कोई भी रीजन हो गया, प्रिपरेशन अच्छी नहीं थी, लेकिन आप अपनी काउंसलिंग से रैंक इंप्रूव कर सकते हो। मैंने कई वीडियोस बनाई जिसमें बताया कि जो कॉलेज फर्स्ट राउंड में 2000 पे मिल रहा है, 3000 में मिल रहा है, वही थर्ड राउंड में 6000 में मिल रहा है। जो 4000 में मिल रहा है फर्स्ट राउंड में, वही थर्ड राउंड में, यानी mop up round last year कहते थे उसको ऑल इंडिया से, उसमें वो कॉलेज 12000 पे मिल रहा है, 15000 पे मिल रहा है। आप इमेजिन कर सकते हो कि, अ, E W S category, O B C category में, अ, L L R M Meerut जैसा कॉलेज 12,000 13,000 में मिल गया, 14,000 में आपको एस एन MedicalCollege मिल गया।
S N MedicalCollege you know Rajasthan वाला, वो काफ़ी नीचे मॉपअप में चला गया एज कंपेयर टू फर्स्ट। तो ये सारे जो ड्रॉप्स हैं ये मैंने आपको दिखाया था और मैंने ये भी बार बार बोला था कि मेरे कितने भी कहने के बावजूद कई लोग नहीं जाएंगे थर्ड में। और अभी भी मैं बोल रहा हूं कि अगर आप अपना कॉलेज लेने के बाद अपग्रेड करिए, क्योंकि अपग्रेड करना आपका राइट है। और मैं एक बात और बोलूंगा कि कॉलेज से आपकी पहचान होने वाली है। आगे आने वाले टाइम में मेडिकल में भी जब सीटें बढ़ेंगी तो थोड़ा बहुत डाइल्यूशन आने वाला है। डाइल्यूशन उसको कहते हैं जैसे कि थोड़ी इज्जत कम होना, थोड़ी डिमांड कम होना, ईजिली अवेलेबिलिटी आप जो अभी जॉब है, अभी जो प्रैक्टिस है वो शायद थोड़ा सा कॉम्पिटेंट हो, because you all know that you know कि जब डिमांड ज़्यादा होती है और सप्लाई कम होता है तो वैल्यू बढ़ती है, और सप्लाई भी होने लगेगा आज के पाँच दस साल बाद तो थोड़ा सा ज़रूर फर्क पड़ेगा। हालांकि मेडिकल प्रोफेशन बहुत अच्छा प्रोफेशन है, अभी भी इंडिया में बीस पच्चीस साल लगातार इसी रेट से कॉलेज बढ़े तब भी कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, पीजी जरूर करना होगा। तो अब आ जाते हैं मुद्दे पे, क्योंकि मैं ये सारी बातें आप लोग को बीच बीच में बताता रहता हूँ, मेरा फर्ज है। अब आ जाते हैं इस साल क्या कट ऑफ जाएगा। तो इस साल लास्ट ईयर जो कट ऑफ गया था मेरे पास उसका डेटा है, पहले राउंड और सेकेंड राउंड में कितनी सीटें खाली रह गई थी, ये सारे डेटा मेरे पास हैं। आ, मैं कोशिश करूंगा कि आपको मैं दिखाऊं वो डेटा। सारी इस कैटेगरी की सीटों को मिला के, सारी कैटेगरी की सीटों को मिला के लास्ट ईयर जो मॉपअप राउंड में सीटें थी, फर्स्ट राउंड में, सॉरी, सारी कैटेगरी को मिला के जो फर्स्ट राउंड में लास्ट ईयर सीट्स थी वो करीब करीब 9400 और उसमें से पैंसठ परसेंट सीटें लगभग खाली रह गई थी। पैंसठ परसेंट सीटें खाली रहने का मतलब होता है करीब करीब छः हज़ार दो सौ, एक सौ पचास के आसपास सीटें खाली थी। ये रफ डेटा है, एग्जैक्ट डेटा लास्ट ईयर, इस साल जैसा मैंने लास्ट ईयर का बहुत ज़्यादा डिटेल बना तो लिया है लेकिन एग्जैक्ट नंबर ऑफ सीट्स नहीं बना पाया। तो इतनी सीटें खाली थी। इस साल भी सुनने में आ रहा है सत्तर परसेंट से पचहत्तर परसेंट के बीच में सीट्स खाली है। जब लिस्ट आ जाएगा तो मैं डिटेल उसके बारे में आपको एक छोटा सा वीडियो बना के बता दूंगा। इतनी सीटें खाली, इसके पीछे लॉजिक क्या है कि हर कोई अपने स्टेट में सेटल होना चाहता है। स्टेट में कुछ कुछ कैटेगरी का कट ऑफ लो गया है। जैसे हम सोच रहे थे जो ग्रोथ आया था इस साल रैंक में कि बड़ा ऊंचा कट ऑफ गया है यार, लास्ट ईयर जिस मार्क्स पे बीस बाईस हजार आते थे, इस साल उसी मार्क्स पे पंद्रह हजार, उस, उसी मार्क्स पे तीस हजार, बत्तीस हजार रैंक आ गए हैं। तो इसलिए बहुत सब लोग डर रहे थे कि ओवरऑल कट ऑफ में बहुत शूट करेगा। लेकिन फर्स्ट राउंड में जो स्टेट्स के कट ऑफ आए हैं at least in north India, वो लगभग पिछले साल के फर्स्ट राउंड से के आसपास ही या थोड़ा ही ज़्यादा है। तो इसलिए आप लोग को बहुत ज़्यादा एक रिलैक्स मिलने वाला है ऑल इंडिया में, क्योंकि लोग स्टेट में सेटल होने वाले हैं। स्टेट में काफ़ी लोग सेटल हो भी गए हैं। इस साल रूल भी काउंसलिंग का ऐसा बनाया गया है जिससे स्टेट में लोग जल्दी सेटल हो। कोई पहले ही राउंड में छोड़ने पे पेनाल्टी लगा रहा है, कोई दो ही राउंड तक अपग्रेड दे रहा है, तो पेनल्टी की वजह से बहुत फर्क पड़ता है। अब यूपी में तीस हजार पेनल्टी छोड़ना सबके बस की बात नहीं है, सबके पास इतने पैसे नहीं होते। और कई बार इनर्सिया भी होता है। इनर्सिया मतलब एक जगह कॉलेज ले लिया, डॉक्यूमेंट जमा किया, अब दूसरी जगह जाना है, यहाँ से डॉक्यूमेंट उठाना है, तो डिस्टेंस की वजह से कई लोग ट्रैवल भी नहीं करना चाहते, यार हो गया ठीक है, अच्छा है, गवर्नमेंट है ना, ले लो। तो इस साल जो मेरा अपना कट ऑफ है, एक्सपेक्टेशन है कट ऑफ का, सेकेंड राउंड में काफ़ी नीचे जाने वाला है। मैं बोलने वाला हूं कि इससे अभी भी, अभी भी कम से कम दो हज़ार कट रैंक नीचे जाने वाला है कट ऑफ फर्स्ट राउंड में। और मैं आपको बता दूं, राजस्थान में भी देखा जाए तो राजस्थान का स्टेट भी काफी लो गया है, उसके बारे में अलग से चर्चा करूंगा पिछले साल के कंपेयर में। तो रैंक अनरिजर्व का रैंक, अनरिजर्व जो इस साल है वो पिछले साल से सेकेंड राउंड में वैसे ही जैसे फर्स्ट राउंड में करीब दो हज़ार नीचे गया है, वैसे ही पिछले साल के सेकेंड राउंड से करीब करीब ढाई हजार नीचे जाएगा। यानी अभी जो आया है फर्स्ट राउंड का रिजल्ट, मैं एक बार खोल लेता हूं और आपको एक्सपेक्टेशन बता देता हूं। इस साल जो फर्स्ट राउंड में सीट्स हैं वो भी मेरे पास हैं। मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से ग्यारह हजार चार सौ छप्पन सीटें फर्स्ट राउंड में आई हैं। तो अभी सात कॉलेजेस भी नए खुल रहे हैं, सेवन नए कॉलेजेस खुल रहे हैं, कुछ और कॉलेजेस आने वाले हैं। सात नए कॉलेज को जो परमिशन मिला है, खुल नहीं रहे हैं, परमिशन बोल रहा हूं, जो परमिशन मिला है उसमें सात सौ सीटें तो बढ़ गई कम से कम, उनका एक सौ पांच सीटें ऑल इंडिया में आ गई, उसका भी फर्क दिखेगा आप लोग को। उसके बाद लास्ट ईयर इस साल जो जनरल का कट ऑफ गया है उन्नीस हजार तीन सौ छियानवे फर्स्ट राउंड में, ये कम से कम दो हजार ढाई हजार बढ़ने वाला है। तो उन्नीस हजार तीन सौ को मैं इक्कीस हजार पांच सौ मानने वाला हूं मिनिमम से लेके बाईस हजार रैंक तक आराम से जाने वाला है ये। और ये मान के चलिए कि इक्कीस हजार पांच सौ से लेके बाईस हजार तक जाने वाला है जनरल का और नीचे। उसके बाद हम बात आ, मतलब आप समझ लीजिए उन्नीस हजार तीन सौ छियानवे गया है तो अब सेकेंड राउंड में ये जाने वाला है इक्कीस हजार पांच सौ से लेके बाईस हजार ऑल इंडिया रैंक तक। उसके बाद हम बात कर लेते हैं ओबीसी, वो उन्नीस हजार नौ सौ सतहत्तर गया है, अब वो सेकेंड राउंड में जाने वाला है इक्कीस हजार नौ सौ यानी बाईस हजार से लेके तेईस हजार के बीच में कहीं पे। ईडब्ल्यूएस की बात करें, ईडब्ल्यूएस इस साल जो गया है वो गया इक्कीस हजार पांच सौ इक्यानवे।
और ये जो इक्कीस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे गया है, ये लगभग लगभग 613 मार्क्स के आसपास गया है। 613 या 612 थे मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से। अनरिजर्व 618 थे मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से। ओबीसी 616 भी उस रैंक पे आ रहा है, 617 भी उसके आसपास आ रहा है। तो 616 617 गया है ओबीसी, यानी जनरल कट ऑफ 618, ओबीसी 616 617, ईडब्ल्यूएस 613 के आसपास गया है। अब ईडब्ल्यूएस इस साल कम से कम इस राउंड में 24,000 को टच करेगा, मान लो आप। सेकेंड राउंड में ईडब्ल्यूएस 24,000 को टच करने वाला है। एससी इस राउंड में 1,15,000 से लेकर 1,20,000 को टच करने वाला है। एसटी इस राउंड में 1,50,000 से 1,60,000 तक टच करने वाला है। तो ओवरऑल क्या कट ऑफ रहेगा, ये ओवरऑल मेरा प्रेडिक्शन समझ लो। जो पहला मैंने बोला था वही है, 25,500 से लेकर 27,000 तक जनरल जा सकता है इसके बीच में। 25,500 सेफ है और वो पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन की तरफ। 26,000 से लेके 28,000 के आसपास ओबीसी जा सकता है। 26,000 के आसपास लगभग सेफ है, 28,000 के आसपास पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन, आप जा सकते हो पॉजिटिव माइंड से, नहीं मिला तो आपका बुरा लग। उसके बाद ईडब्ल्यूएस का भी 26,000 से लेके 29,000 के रेंज में जा सकता है। एससी कैटेगरी जा सकता है 1,60,000 के रेंज में, 50,000 से लेके 1,50,000 प्लस माइनस 10,000। एसटी कैटेगरी एक अस्सी प्लस माइनस दस हज़ार या बीस हज़ार दो लाख तक भी जा सकता है। ये मेरा फाइनल कट ऑफ प्रेडिक्शन है। आई होप इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आपको किस राउंड तक सेफ खेलना है, किस राउंड तक नहीं। So thank you very much, bye bye, take care.